भाई इधर रशिया ने वीजा ओनलाइन इवीजा स्टार्ट कर दिया और यहां हमने अपलाई कर दिया आप लोग देख सकते हो तो भाई इसका पूरा प्रोसेस वीडियो पूरी देख लेना आपको पता चल जाएगा आज ही रशिया ने इवीजा स्टार्ट किया है 8.1.2023 इवीजा रशिया और भाई हमने अपलाई कर दिया फ्रेंट्स फाइनली भाई आपके लिए मैं लेकर आ गया हूँ गुड न्यूज बाई यह है रशिया इवीजा को लेकर फाइनली भाई मैंने एक वीडियो बनाई थी कम से कम दो महीने पहले लेकिन कई लोग ने बुला था और अभी भी सची बोल रहा हूँ फाइनली भाई रशिया ने इवीजा लॉंच कर दिया है ठीक है सारी डीटेल में आपको दूँगा इस वीडियो में ए टूज सारी डीटेल जो भाई दूसरे चैनल पर छुपाते है ना उम मैं आपको दिखाऊंगा ठीक है तो भाई एकुरिट इंफोमेशन इन वीडियो में मिलेगी जो आपको कहीं और नहीं मिलती तो फाइनली भाई वीडियो स्टार्ट करते हैं और बताता हूं अब हलो फ्रंट्स वल्कम बैक टुझ देचैनल मैं रोविंदिवान आपका स्वाहत करता हूं तो भाई फाइनली इस करते हैं क्या आउगी कोस्ट आती है यह फर इंटरनाशनल सारे इंफोमेशन तो भाई स्टैव भाई सेप में आपको बताऊंगा अभी सारे पीपास एगजक्ण इन्फोमेशन नहीं है बट मैं आपको एक प्रॉपर वेबसाइट पर लेके चलोंगा वहाँ पर आपको दि उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, ठीक है, step by step, वो आप जाके एक बार देखना, सब्सक्राइब कर देना, उसको भी भाई, और भाई, फाइनली मैंने एक वीडियो बनाई थी पहले, दो-तिन मेने पहले, और कि रश्या स्टार्ट कर रहा है, फाइनली उन्होंने कर दिया भाई, खुदी अपने घर बैठे, पैर पे पैर रखे, लैप्टोप रखे गोदी में, और आप अराम से अपलाए कर देना, ठीक है, तो पूरा प्रोसेस दोनों चीज़ आपको यहीं पे मिल जाएंगी, कहीं और जाने की जुरूत नहीं है, तो अभी हम आपको लेके चलत आपको इवीजा मिलने वाला है इन फीचर, तो भाई, बहुत ही बड़ी अपडेट है आप लोगों के लिए, और भाई, सबसे मेरी चोटी सी रिक्वेस्टर इसको शेर जरूर कर देना, अब भाई, कुछ चीज़ें ऐसी हैं, जो आपको पता होनी जरूरी है, अपलाई कर नाम नहीं है, तो अब आपको इन फीचर बताऊंगा, तो अभी आप देख सकते हैं, कि यहाँ पे किसका नाम है, क्लिन इन गार्ड रिजिन, सेंट पिट्सबर्ग है, ठीक है, और फार इस्टरन फेडरल डिस्टिक्ट है, तो भाई, यह है, इन तीनों में अभी अप्लिक डलेगी, ठीक है, काफी सारे लोग इसको जानते होंगे, सैंट पिट्सबर्ग, ठीक है, इनको भी नहीं जानते, और इसको भी नहीं जानते, और इनके भी डिफर्ट डिफर्ट एरियाज है, क्योंकि मैंने वे अप्लिकेशन में देखा था, वो भी मैं आपको बताऊंगा वो दूसरी चैनल पर आपको मिल जाएगा, रशियाई वीजा, इट इस नाव मच एजियर तो अप्टेन टूरिस्ट वीजा तो गो टो रशिया, भाई पहले क्या होता था, कि भाई 15 से वीजा रूपे लग जाते थे, किसी टेवल एजन से करते थे, क्योंकि इन्विटेश यह लाइन में लगने की, a more convenient and quicker option, बहुत ही सरल और अच्छा तरीका, you can now simply, now can simply in just a few clicks, apply online to obtain your tourist e-visa, e-visa आपको मिल जाएगा, थोड़ा सापको apply करना है, और वो क्या है वो आपको बता हूँ अगली वीडियो आने वाली वीडियो में, you will need to fill the form, make the payment with a credit card, आपके credit card से आप आपको payment करने है, यह भी हाँ पे clear हो गया, ठीक है, debit card से नहीं होगी, it is important to consider these points before you apply, आप apply करने से पहले आपको यह चीज़े पता होनी चाहिए, यह क्या चीज़े है, वही मापको बता रहा हूँ अभी, e-visa has been set up by the Ministry of Public Security of Russia to simplify visa application, why visa application को simplify करने के लिए, simple करने के लिए, आसान करने के लिए, यह start किया है, ठीक है, electronic visa is an electronic and biometric visa that gives the same rights as the regular visa, कि मतला है यह उस visa की तरह ही है, एक regular visa होगा, ठीक है, यह भी हमें समझ में आगया, you will apply and obtain your electronic visa online and there is no need to go through embassy or other associations, क्यों इनकी जो other associations होती थी थी ना पहले, जिनके through visa मिलता था या पर travel agent या कुछ भी आपको आपको जरूरत है, अगर बैटा आप इसको apply कर सकते हो, the tourist visa provider currently only for single entries, यह सब से important point है भाई, सब से important point है, सिरफ और सिरफ single entry मिलेगा with a maximum duration of 8 days, ठीक है, यहाँ पर क्या आपको clarity मिली, सिरफ 8 दिन के लिए मिलेगा भाई, only in Russian Federation, Russia के अंदर सिरफ 8 दिन की entry आपको मिलेगी, तो कुछ ल ठीक है, learn more about the visa, e-visa, ठीक है, भाई, यह क्या करना, आपको, travelers must apply for 72 hours before their trip to Russia, ठीक है, भाई, देखो, अब ऐसा है, कि आप जिसे apply कर दें, वाले, या मानने कि आपका next week का plan है, तो आप आज कर दो apply, मतलब यह 72 गंटे मान के चले, मतलब कम से कम, आप one week लेगे, मतलब seven days लेक में problem क्या रही है, वो भी मापको हता हूँ, इस वीडियो के end में, वो पूरी देख लेना, ठीक है, those with the titles, title of diplomates as well, the diplomates है भाई, उनको कोई problem नहीं है, वो exam testies से, उनको छूट है, and following request online, answer will be communicated to you through your email, ठीक है, तो यह officials के लिए है, only the short stay visibly processed by our system, short stay visa, याने कि 8 days, यह ध्यान Track the process of your request, आप track कर सकते हो, review form को review कर सकते हो, जो आपने करा है, payment करनी होती है, and see the proof of your payment, payment का proof आपको email के तुरू मिली जाएगा, ठीक है, तो यह चीज़े थी और अब हम आजाते हैं, list of countries, कौन-कौन सी country है, जो रोशिया जिनको यह दे रहा, देखो काफी सारी countries है, Algeria, Bering, Belgium, Brunui, Croatia, Cyprus, Finland, तो भाई हम यहाँ है, Indian, तो Indian का नाम finally यहाँ पे है, ठीक है, तो भाई जैसा कि अब confirm हो जाते हैं, काफी सारी countries है, यह कितनी countries हो गई, जितनी भी हैं आप count कर सकते हो, और यहाँ पे आप देखो के तो यहाँ पे आपको apply कर देना है, website के नीचे, और यह ठीक है, यह सारी information आपको यहाँ पे मिल जाएगी, यह देखिए, मैं click करता हूँ, तो how to apply जैसी आगा है, तो यहाँ पे click करना है, अब simply आपको क्या करना है, यहाँ पे click करना है, already, मैंने एक application फिल करी है, already application, तो उसका भी मैं आपको बता दूँगा, तो यहाँ पे भाई, यह process स्टार्ट हो जाएगा अपना, ठीक है, तो यह चीज है बिलकुल important भाई, यह वाली, इस पे clarity आनी अभी बाकी है, क्योंकि Moscow का नाम इसमें नहीं है, और भाई, जैसे कि आपको पता है कि अभी अभी just start हुई है, तो थोड़ा सा clarification इस पे आनी भी बाकी है, ठीक है, और मैंने भाई, आप लोगों को testing के लिए एक application submit करी है, तो यह application मेरे number मेरे पास है, और hopefully देखते हैं कि क्या होगा आगे, और इसका जो भी result होगा, तो I will share with you guys, तो यह था भाई, इसका complete process, ठीक है, तो कोई भी भाई, बड़ा मुश्किल हो जाता था आपी सारे documents आपको लगाने पड़ते थे, invitation लगाने पड़ते थे, तो finally आपको इस चीज़ से काफी चुटकारा मिल गया होगा, है ना, तो भाई, finally आपने देखा, ठीक है, official source मैंने आपको दिखाया, कैसे apply कर सकते हैं, कहां से कर सकते हैं, क्या क्या चीज़े requirement है इस चीज आपको दोस्ता भाई, simple है process, लेकिन अभी जैसे अभी भी start हुआ है, तो मैंने application डाली है, अब उसका दिखते हैं कि क्या result आएगा, और वो result भी आप लोगों के साथ, दूसरे चैनल पे, क्योंकि description में है link, उस पे share करोंगा, तो please उसको भी subscribe कर लेना, उस पे हां भाई, work permit स जस्ते, tourist visa, cheapest, कैसे आप ले सकते हो, क्या पूरा प्रसुता वो सारी चीज़े उस channel पे share करते हैं, उससे भी काफी लोगों की help मिलेगी, ठीक है, तो ये इसका प्रसुता भाई, पहले क्या होता था कि पहले आपको embassy में passport submit करना पड़ता था, या फिर जो travel agent करते हैं, उनको देना पड़ता था, आपको ticket लगानी पड़ती थी, आपको invitation मंगवाना पड़ता था, अगर खुद से भी कर रहे हो तो invitation मंगवाना पड़ता था, उसके लिए आपको pay करना पड़ता था, उसकी cost जाती थी कम से कम 15-20,000 रूपे, उसकी normal cost जाती थी, लेकिन अभी के time में सि आपको देने पड़ेंगे, और बहुत ही best option है, भाई, रेशा ने यह जो निकाला है, काफी लोगों की इसमें help मिलेगी, बहुत सारे बंदे जैसे इस process से पीचट जातेगी है, और वहाँ पर invitation होगाना पड़ेगा, फिर वो उसका वीजा लगेगा, तो काफी lengthy process था, बट अभी के time में भाई, एकदम process बढ़िया smooth हो गया, super smooth, और काफी सारे लोग इसका फायदा उठा सकते हैं, और ये भाई, वीडियो मैंने सबसे पहले डाली थी, कि रश्या स्टार्ट करने वाला है यी वीजा, और आज रश्या ने स्टार्ट कर दिया है, आज 1st of August, और आज के दिनर सेने स्टार्ट कर दिया है, और भाई, अभी इसमें थोड़ी सी problem चल रही है website में, क्योंकि complete payment नहीं हो रही है, तो जैसे पूरा हो जाएगा, तो मैं पूरा process कैसे apply करना है, क्या-क्या चीज़ें इसमें mention करनी है, कौन सा hotel booking करनी है, और क्या आपको मापे reservation में डाल है, सारी चीज़े मैं आपको share, तो ये था भाई, पूरा process past में, अब process बिल्कुल change हो गया है, भाई, ये visa एक super smooth process है, आपको किसी भी country का visa लेने के लिए, ये बड़ा मुश्किल था, तो एक बाई कहीं बर मैंने तो plan किया, मैंने भी plan किया था, बट वो success नहीं हो पाया, त आपको बता जाता हूं, far eastern federal district, तो ये तीन जगहों के लिए इनोंने भाई, डाला है application, अभी के टाइम में ये ही है, उसमें मौस को select करने का option नहीं दे रहा है, बट जो mostly flights हैं, भाई, जो सस्ती जैसे मिलती हैं, वो mostly मौस को जाती है, तो मौस को उसमें नहीं था, हो सकता है कि in future उसको update कर दें, या कुछ डाल दें, तो जो भी जैसा भी होगा हूं, आप लोग के साथ जुरूर शेयर करूँगा, और भाई, अब मेरी सबसे एक छोटी से request है, सभी भाई उसे, कि भाई, इस वीडियो को शेयर कर देना, सबसे पहले आप लोगों के लिए डाल रहा ह हो, एजेंट के चक्कर में ना पढ़ कि आप खुद ही इस चीज़ को अपलाए कर सकते हो, और खुद ही आप इस चीज़ को ले सकते हो, ठीक है, तो भाई, मेरा परपस बनाने का वीडियो यही ता सिरफ कि आप लोगों की help हो, और real information, authentic information आप लोगों को मिले, ताकि आपको travel smooth हो, अगर आप लोगा travel smooth होता है, किसी बंदे ने travel करके वीडियो देखके, इनका travel सही हुआ है, तो भाई, मुझे एक बार नीचे comment कर दिया गरो, थोड़ा सा relaxable होता है वो, बंदा refresh हो जाता है, वो देखके comment कर दिया करो, आपका अपना चैनल हो भाई, और experience भी share किया कर जोब के बारे में, वहाँ पे weather के बारे में, और वहाँ पे travel के बारे में, और भाई, Indians के बारे में, क्या situation है, सब साब share कर सकते हैं इस चैनल पे भाई, आपका अपना चैनल है, तो किसी भी तरीका कोई charges नहीं है, ठीक है, आप वीडियो शेर करने का, या फिर आप उसे बा प्रस्णी के बारे में, एप जाओ बारे में, और किसी भी तरीकारा में, और में, क्या कर दो का अपना चैनल प्रस्णी आप लेड़िसाए इस बारे में, चारे में फेसे लिगन का फिरında को रोचा प Самने घज़ अ झाल